नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल Jobs Today में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Indian Navy 10+2 में यहाँ पे एंट्री होने वाली है, नई रिक्रूटमेंट है 2022 की, जिसके बारे में डिटेल में आपको जानकारी देने वाले दोस्तों। इसमें सबसे अच्छी बात है कि आपकी फ़ीस नहीं लगती है, ना ही एग्ज़ाम होगी, सीधी सिलेक्शन है। किस तरह से मैं आपको आगे चल के बताऊँगा। 12th पास जो भी कैंडिडेट हो वो अप्लाई कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया ये जो है वैकेंसी है, संपूर्ण जानकारी आपको देने वाले हैं इस भर्ती के बारे में। आगे चल के क्या आपकी ये जो है जॉब प्रोफाइल रहेगी, ये ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। अप्लाई कैसे कर सकते हैं, कैसे आपकी सिलेक्शन होगी, तमाम जानकारी आपको आगे चल के मैं वीडियो में देने वाला हूँ। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, उससे पहले मैं आप लोग से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाहूँगा। पहली बार अगर चैनल पे विजिट करें तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि आप सभी के लिए इसी तरह की खबर लेके आते रहते हैं। तो आगे बढ़ते हैं, देते तमाम जानकारी डिटेल में। अब दोस्तों हम बात करेंगे यहाँ पे Indian Navy जो है 10+2 की यहाँ पे एंट्री होने वाली है B.Tech वाली के लिए। तो डिटेल में आपको इन्फॉर्मेशन दे दे, ये Indian Navy की तरफ से जो है वह दिया गया भर्ती है, जो कि नौसेना भर्ती है ये। और इसमें 2022 जनवरी 2023 जनवरी की ये जो है एंट्री है। अप्लाई जो है Online Form होना आप लोग का 18 अगस्त 2022 से शुरू हो जाएगा। Last Date इसकी 28 अगस्त 2022 का समय रखा गया है। मात्र आप लोग का जो है यहाँ पे 10 दिनों का समय रखा गया है। Merit List जब आएगी मैं आपको अपडेट कर दूंगा। किसी तरह की कोई यहाँ पे फीस नहीं लगती है, इस बारे में आप लोग ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगर यहाँ पे देखें जो ऑल ओवर ये इंडिया वैकेंसी है, किसी भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं किसी भी स्टेट का। AGE LIMIT आप लोग का 17 साल रखा गया है Minimum, और Maximum जो है वह उन्नीस, साढ़े उन्नीस साल का जो भी कैंडिडेट होंगे वो अप्लाई कर सकते हैं। एक एग्जैक्ट मैं बता दूँ, 2 जुलाई 2023 से 3 से लेकर जो है 1 जनवरी 2006 के बीच में जिनका भी जन्म होगा वो इसके लिए एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप लोग चेक कर लीजिएगा एक बार। अब दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे Post Name के बारे में, जो कि मैंने बताया आप लोग का कि 10+2 Intermediate B.Tech Entry January 2023 का है। और इसमें Education Branch के लिए 5 Post है, Executive और टेक्निकल जो Branch है उसके लिए 31 Post है। टोटल मिला के 36 Post यहाँ पे हो जाती है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो रखी गई है वह क्वालिफिकेशन यहाँ पे Indian Navy 10+2 B.Tech Entry Recruitment 2022 के लिए कम से कम आपके पास 12th की डिग्री होनी चाहिए। 70% मार्क्स है अगर फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में एज ए सब्जेक्ट, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो। और यहाँ पे कहा गया कि कम से कम 50% मार्क्स जो इंग्लिश सब्जेक्ट में होनी आवश्यक है, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा 10वीं और 12वीं दोनों में, तो आप लोग अप्लाई कर सकते हो, इसके लिए एलिजिबल हो सकते हो, ये भी ध्यान रखिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो आप लोग का कैंडिडेट का या दिया गया कि कैसे आप लोग की सिलेक्शन होगी, तो देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, कैंडिडेट्स जो है वह कहा गया कि have appeared of JEE main 2022 entrance exam के जो यहाँ पे दिया गया है।
तो आप लोग इसमें चेक कर पाओगे। और सिलेक्शन जो आप लोग का होगा वह सर्विस सिलेक्शन बोर्ड के द्वारा आप लोग का एसएसबी के द्वारा जो है वह इंटरव्यू लिया जाएगा, जिसके आधार पे आप लोग की सिलेक्शन होगी और उसी पे आप लोग का मेरिट भी बनने वाला है। हाइट कम से कम आप लोग का एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखा गया है। जैसे कि मैंने बताया कैसे अप्लाई करना है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा हूँ, जैसे लिंक ओपन होगी वहाँ से आप लोग जो है 18 अगस्त से अप्लाई करना शुरू कर सकते हो। Last Date 28 अगस्त रखा गया है। और मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ कि सिलेक्शन प्रोसेस आप लोग का जो है एसएसबी इंटरव्यू के थ्रू यहाँ पे ली जाएगी। अगर इस वैकेंसी की रिगार्डिंग अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव हो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं दोस्तों। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में।